हाय फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। स्वागत है आप सभी का IAS PSC solution में। तो देखिए आज हमारा सेट नंबर 35 है, 35 है। इससे पहले हम लोग 34 सेट लगा चुके हैं full length test का। तो पीछे का वीडियो अगर नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट बनाया हुआ है, आप उसमें जा करके और सभी वीडियो को देख सकते हैं। साथ ही आपको बता दूं कि अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, आप वहां से जा करके पीडीएफ को भी प्राप्त कर सकते हैं। और एक रिक्वेस्ट होता है कि 150 प्रश्न होते हैं, सभी प्रश्नों को लगाइए ताकि आप लोगों को पता चल सके कि कहाँ पर गलती हो रही है, कहाँ और इम्प्रूवमेंट करने की ज़रूरत है। और अपना स्कोर जो भी आपको लगता है कि 110 सही हो रहा है, 105, 80, 90 जितना सही हो रहा है, कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो चलिए हम लोग सही शुरू करते हैं। अब <clears throat> सब लोग आ गए? गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग सभी को, गुड मॉर्निंग। तो इसे थोड़ा सा शेयर भी कर दीजिए, जितना हो सके अपने सभी साथियों के साथ इसे शेयर जरूर कर दीजिए। चलिए फिर शुरू करें। <clears throat> ये रहा आज का पहला प्रश्न, आनंदवन स्थापित करने के लिए कौन विख्यात है? पूछा जा रहा है आपसे कि आनंदवन स्थापित करने के लिए कौन विख्यात है? Jubilant Buddha, H N Bahuguna, Baba Amte या मोतीलाल नेहरू। क्वेश्चन नंबर वन, देखिए इसका सही जो आंसर होगा वो होगा ऑप्शन सी। जो भी सी कर रहे हैं वो बिल्कुल सही आंसर कर रहे हैं। आनंदवन की स्थापना बाबा आमटे के द्वारा किया गया था और ये है कहां पर बाबू? तो ये है महाराष्ट्र में, ठीक है। ये कहां है? तो ये महाराष्ट्र में है, महाराष्ट्र के चंद्रपुर शहर में अवस्थित है, ठीक है। ये चंद्रपुर शहर में अवस्थित है, महाराष्ट्र के चंद्रपुर शहर में अवस्थित है। देखिए बाबा आमटे जो थे एक समाज सेवी व्यक्ति थे और इन्होंने आनंदवन की स्थापना क्यों की थी? आनंदवन की स्थापना एक तरह से कहे तो इन्होंने कुष्ठ रोगियों के लिए बहुत सारे कार्य किए, ठीक है। इस आश्रम में जो कुष्ठ रोगी होते थे, ठीक है, जो कुष्ठ रोगी होते थे, लेप्रोसी वाले, ठीक है, जो कुष्ठ रोगी जिनका त्वचा जो है वो खराब हो जाता है कुष्ठ रोग में, तो जो कुष्ठ रोगी होते थे उनके देखभाल के लिए इस आश्रम की स्थापना की गई थी, आनंदवन की स्थापना की गई थी इनके द्वारा, ठीक है।
आगे है रॉलेट एक्ट 1919 किसके काल में लागू किया गया था? देख लीजिए अच्छे से। Good morning. Yes, Rowlatt Act 1919 किसके काल में लागू किया गया था? <clears throat> Lord Chelmsford, Lord William Minto या बेंटिक। क्वेश्चन नंबर दो, देखिए इसका सही आंसर होगा लॉर्ड चेम्सफोर्ड। ठीक है, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा लॉर्ड चेम्सफोर्ड के काल में। आपको बता दूं कि 1917 ईस्वी में, ठीक है, 1917 ईस्वी में सर सिडनी रॉलेट की अध्यक्षता में क्रांतिकारी जो गतिविधियां हो रही थी उसकी देखरेख करने के लिए इसकी सिफारिश की गई थी और जो अराजकता है, जो क्रांतिकारी गतिविधियां भारत में संपन्न हो रही थी उसको रोकने के लिए इस एक्ट को, रॉलेट एक्ट को लागू किया गया था। ठीक है, इसमें सबसे बड़ी अगर कहें तो आ, खराब चीजें ये थी कि ये शक के आधार पर, संदेह के आधार पर किसी को भी गिरफ्तार कर सकते थे। ठीक है, किसी को भी ये गिरफ्तार कर सकते थे। इसको बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया आंसर कर रहे हैं। बिना वकील बिना दलील का कानून इसको कहा गया है ना, यस, बिना अपील का कानून इसको कहा गया। अब इसका रॉलेट एक्ट का जगह जगह पर विरोध हो रहा था, रॉलेट एक्ट का जगह जगह पर विरोध हो रहा था और यही कारण था कि रॉलेट एक्ट का विरोध कर रहे थे कौन कौन? डॉक्टर सत्यपाल, डॉक्टर सत्यपाल और सरफुद्दीन किचलू। ठीक है, ये विरोध कर रहे थे इसका, इनको गिरफ्तार कर लिया जाता है और गिरफ्तार करके जेल में डाल दिया जाता है। इनकी गिरफ्तारी के विरोध में जलियांवाला बाग में लोग इकट्ठा होते हैं और पुलिस उन पर अंधाधुंध गोलियां चला देती है। ठीक है, तो ये चीज याद रखना रखना है लॉर्ड चेम्सफोर्ड के समय में। आगे आते हैं, पंचायत राज प्रणाली पहले किन दो राज्यों में लागू की गई थी? कहा जा रहा है हम्म पंचायत राज प्रणाली पहले किन दो राज्यों में लागू की गई थी? क्वेश्चन नंबर थ्री, देखिए इसका सही जो आंसर होगा वो होगा आंध्र प्रदेश और राजस्थान। सर्वप्रथम जो लागू किया गया था वो राजस्थान के नागौर में, ठीक है, राजस्थान के नागौर में। लेकिन सिर्फ नागौर जिले से शुरुआत की गई थी, पूरे राजस्थान में लागू नहीं हुआ था। पूरी तरीके से अगर देखा जाए तो आंध्र प्रदेश में, पूर्ण राज्य में आंध्र प्रदेश में पहली बार पंचायती राज प्रणाली लागू की गई थी। ठीक है, और इसका उद्घाटन किसने किया था बाबू? नागौर में अगर बात करें तो नेहरू जी के द्वारा इसकी शुरुआत की गई थी। ठीक है, नेहरू जी के द्वारा इसकी शुरुआत की गई थी 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को। 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को इसकी शुरुआत की गई थी। उसी वर्ष बलवंत राय मेहता समिति की सिफारिश पर पंचायती राज व्यवस्था को आंध्र प्रदेश में भी लागू किया गया था, बलवंत राय मेहता मेहता समिति पर। ठीक है, 1960 में फिर असम में, फिर तमिलनाडु में, कर्नाटक में लागू किया गया। उन्नीस सौ बासठ में महाराष्ट्र में लागू किया गया। ठीक है, टेलीविजन के रिमोट कंट्रोल में प्रयुक्त विद्युत चुंबकीय तरंगें कैसी होती हैं? क्वेश्चन नंबर फोर, कहा जा रहा है कि टेलीविजन के रिमोट कंट्रोल में जो आप लोग टीवी का रिमोट आपका होता है, उससे जो वेव निकलती है, जो तरंग निकलती है, वो कैसी होती है, ये पूछा जा रहा है। देखिए इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी, अवरक्त किरणें। ठीक है, अवरक्त किरणें होती हैं। अवरक्त किरणों की खोज विलियम हर्शेल के द्वारा किया गया था। ठीक है, विलियम हर्शेल महोदय ने इसकी खोज की थी। विलियम हर्शेल महोदय ने इसकी खोज की थी। आपको बता दूं कि इसका तरंग दैर्ध्य लाल रंग के तरंग दैर्ध्य से भी ज्यादा होता है। हमें पता है कि सिग्नल में रेड कलर को यूज किया जाता है इसलिए क्योंकि इसका वेवलेंथ ज्यादा होता है। ठीक है, क्योंकि इसका वेवलेंथ ज्यादा होता है, लेकिन लाल कलर से भी ज्यादा वेवलेंथ अवरक्त किरणों का होता है। ठीक है, इसका होता है। और सूर्य की जो किरणें होती हैं, सूर्य की किरणें, उसमें अवरक्त किरणें सर्वाधिक होती हैं। आगे है, हाँ देखिए अवरक्त किरणों का एक जगह और इस्तेमाल किया जाता है। ठीक है, इसका इस्तेमाल किया जाता है, पीछे आते हैं थोड़ा, इसका इस्तेमाल किया जाता है कोहरा में। ठीक है, कोहरा में फोटोग्राफी के लिए, कोहरा में फोटोग्राफी, कोहरा में फोटोग्राफी के लिए। करक्यूमिन किससे पृथक किया जाता है? करक्यूमिन किससे अलग किया जाता है बताइए? लहसुन, हल्दी, सूरजमुखी या गुलाब। क्वेश्चन नंबर पांच, देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव का सही आंसर होगा हल्दी। ठीक है, जो भी बी कर रहे हैं वो बिल्कुल सही कर रहे हैं। देखिए करक्यूमिन जो है ये हल्दी में पाया जाने वाला तत्व होता है और फिनोलिक यौगिक होता है ये। ठीक है, ये फिनोलिक यौगिक होता है। ठीक है, ये क्या होता है? फिनोलिक यौगिक होता है। और जो कैंसर के मरीज होते हैं उनके लिए, उनके ऊतकों में ये ऊतकों की मरम्मती के लिए काफी ज्यादा उपयोगी होता है। और इसी के कारण, ठीक है, इसी के कारण हल्दी का रंग जो है वो पीला होता है, हल्दी का रंग पीला होता है। ये भी क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। और आपको बता दूं कि टमाटर का रंग किसके कारण लाल होता है बाबू? टमाटर का रंग लाल लाइकोपीन के कारण होता है, ठीक है, लाइकोपीन के कारण टमाटर का रंग लाल होता है, ठीक है। गाजर का कैरोटीन के कारण, गाजर का कैरोटीन के कारण, गाजर का कैरोटीन के कारण। चुकंदर का लाल रंग वीटरनिल के कारण, चुकंदर वीटरनिल, वीटरनिल, ठीक है, चुकंदर में वीटरनिल पाया जाता है इसलिए ये लाल होता है, बिल्कुल रक्त के जैसा होता है, है ना। अच्छा, आलू का रंग सब लिख ही देता हूं, है ना, क्योंकि इससे क्वेश्चन आपसे हमेशा पूछा जाता है। आलू का जो रंग होता है वो सोलेनिन के कारण होता है, ठीक है, सोलेनिन, सोलेनिन के कारण आलू का कलर होता है। और प्याज का थोड़ा सा पीला रंग किसके कारण होता है? क्वेरसिटिन के कारण होता है, क्वेरसिटिन के कारण प्याज, प्याज, प्याज का रंग। चलते हैं आगे। शिवाजी के प्रशासन में निम्नतम प्रादेशिक इकाई ग्राम का अध्यक्ष कौन होता था? बताइए। कहा जा रहा है कि शिवाजी के प्रशासन में जो ग्राम होता था उसका अध्यक्ष कौन होता था? गांव का प्रादेशिक इकाई ग्राम का अध्यक्ष कौन होता था? क्वेश्चन नंबर सिक्स, देखिए इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी पाटिल, ठीक है। जैसा कि आपको पता है कि मराठा साम्राज्य की नींव शिवाजी के द्वारा ही रखी गई थी और शिवाजी के शासनकाल में ही अष्ट प्रधान, ठीक है, अष्ट प्रधान, अष्ट प्रधान रहा करते थे, ठीक है, अष्ट प्रधान रहते थे। और शिवाजी ने प्रशासन को सुचारू रूप से चलाने के लिए ही इसका गठन किया था, अष्ट प्रधान का गठन किया था, ठीक है। और आपको बता दूं कि इन्होंने छत्रपति की उपाधि धारण की थी, ठीक है, छत्रपति की उपाधि भी इन्होंने धारण की थी। अष्ट प्रधान का सबसे महत्वपूर्ण जो पद होता था वो होता था पेशवा, ठीक है, पेशवा। पेशवा क्या होता था? प्रधानमंत्री होता था, ठीक है, पेशवा प्रधानमंत्री होता था। रेडियो संचार में, रेडियो संचार में प्रेषण एंटीना द्वारा उत्सर्जित संकेत प्रतिबिंबित होते हैं, बताइए। रेडियो संचार में प्रेषण एंटीना द्वारा उत्सर्जित संकेत प्रतिबिंबित होते हैं समताप मंडल में, ओजोन मंडल में, आयन मंडल में या क्षोभ मंडल में। क्वेश्चन नंबर सेवन, देखिए इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी आयन मंडल में, ठीक है, आयन मंडल। आयन मंडल की औसत ऊंचाई कितनी है? अस्सी से अस्सी से छह सौ चालीस किलोमीटर, ठीक है, अस्सी से छह सौ चालीस किलोमीटर इसकी ऊंचाई है, ठीक है।
दागना पद्धति मतलब कि घोड़ों को दागने का जो पद्धति था और चेहरा, सिपाहियों का वर्णात्मक विवरण का प्रारंभ किसने किया था, बताइए। देखिए घोड़े दागने की प्रथा और चेहरे पर वर्णात्मक विवरण, कहने का मतलब ये कि सिपाही जो होते थे उनका जो फेस होता था उसको आप लोगों ने कई मूवी में भी देखा होगा कि कुछ कुछ सिपाही जो लड़ाकू होते हैं उनका चेहरा जो है वो या तो ब्लैक या किस टाइप का उनको बना दिया जाता है, है ना। आपने हिस्टोरिकल मूवी में इस टाइप का देखा होगा। तो कहा यह जा रहा है कि ये जो पद्धति है ये किसके द्वारा शुरू किया गया था। क्वेश्चन नंबर एट, देखिए इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा। ठीक है, अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा ये शुरू किया गया था। ठीक है, ये घोड़े दागने का प्रथा और चेहरा का प्रारंभ, है ना, सिपाहियों का वर्णात्मक विवरण, ये अलाउद्दीन खिलजी। आपको बता दूं कि इसका वास्तविक नाम अली गुरसप था, अली गुरसप, ठीक है, अली गुरसप इसका वास्तविक नाम था। अब बारह सौ छियानवे ईस्वी में इसने बारह सौ छियानवे ईस्वी में बारह सौ छियानवे ईस्वी में इसने जलालुद्दीन खिलजी की हत्या करके और बलबन के द्वारा लाल भवन में अपना राज्याभिषेक करवाया था। ठीक है, किसका? जलालुद्दीन की हत्या करके, ठीक है, जलालुद्दीन की हत्या करके यह बना था। इसी ने सेना को नगद वेतन, ठीक है, नगद वेतन देना इसी ने शुरू किया था। सेना को नगद वेतन देना इसी ने शुरू किया था। और इसने एक चीज और याद रखना है कि इसने अस्थाई सेना भी रखी थी बाबू, ठीक है, इसने अस्थाई सेना भी रखी थी। तो ये सब चीजें आपको याद रखनी है। इसको चेहरा को हुलिया प्रथा भी कहते हैं, ठीक है, इसको क्या बोलते हैं? हुलिया प्रथा। नहीं होता है कोई बोलता है कि अपना हुलिया देखो कैसा है, हुलिया चेहरा, है ना, हुलिया प्रथा मतलब कि अपना चेहरा बदल लो, हुलिया। रेडियोधर्मी तत्व किसका उत्सर्जन करते हैं बताइए। क्वेश्चन नंबर नाइन, देखिए इसका सही आंसर होगा अल्फा बीटा गामा विकिरण का। ठीक है, अल्फा बीटा और गामा विकिरण का उत्सर्जन करते हैं। रेडियोधर्मी तत्वों के उत्सर्जन की प्रकृति का अध्ययन जो है वो सर्वप्रथम रदरफोर्ड के द्वारा किया गया था। रदरफोर्ड ने एक प्रयोग के माध्यम से ये बताया था। ठीक है।
हाइड्रोक्लो हाइड्रोलिक प्रेस में किसका उपयोग होता है? जैसे आपने देखा होगा कि हाइड्रोलिक कार, हाइड्रोलिक गाड़ी, ये सब होते हैं, है ना। बफरिंग नहीं हो रहा है ना। हाइड्रोलिक गाड़ी होते हैं जो ऐसे ऊपर उठाते हैं, ठीक है। तो कहा जा रहा है कि जो हाइड्रोलिक प्रेस होता है इसमें किसका उपयोग होता है, बताइए इसमें किसका उपयोग होता है। देखिए क्वेश्चन नंबर टेन का सही आंसर होगा पास्कल नियम का, ठीक है, ऑप्शन ए पास्कल नियम का। पास्कल के नियम के अनुसार द्रव्य का दाब चारों तरफ, ठीक है, मान लिया कि ये लिक्विड है, ठीक है, ये लिक्विड है और इस लिक्विड पे अगर इधर से दाब, ठीक है, इधर से मतलब कि इसको हम प्रेस करेंगे यहाँ पे, तो ये लिक्विड का चारों ओर बराबर बल लगेगा, ठीक है, चारों ओर क्या लगेगा, बराबर बल लगेगा, चारों तरफ बराबर दाब होता है, बल होता है, ठीक है। तो ये पास्कल का नियम है, याद रखिएगा। Hydrochloric brake, hydrochloric gear, hydrochloric दरवाजा, हाइड्रोलिक सॉरी हाइड्रोक्लोरिक नहीं, हाइड्रोलिक दरवाजा, हाइड्रोलिक लिफ्ट पास्कल के सिद्धांत पर ही कार्य करता है, ठीक है। देखिए यहां पे एक आर्किमिडीज का सिद्धांत है। आर्किमिडीज ने क्या दिया था कि कोई भी वस्तु किसी द्रव्य में पूरी तरह से अगर डूबा हुआ है या आंशिक रूप से भी डूबा हुआ है तो उसके भार में कमी का आभास होता है। जैसे आप अगर बात करें तो कुएं से, कुएं में बाल्टी डालते हैं और पानी खींचते हैं, बाल्टी जब अंदर होता है तो हल्का महसूस होता है, जैसे ही बाहर आता है तो भारी हो जाता है। ये आर्किमिडीज का सिद्धांत है। और इसमें होता क्या है कि <clears throat> जो आपने बाल्टी कुएं में डाला है, ठीक है, तो उस वस्तु के द्वारा जो यहां पे द्रव्य हटाया गया है इसका बराबर होता है, ठीक है, इसका बराबर होता है। निम्नांकित किस विभाग में सर्वोच्च न्यायालय ने पहली बार संसद की संविधान संशोधन शक्ति को सीमित किया? बताइए। साउंड का प्रॉब्लम आ रहा है, साउंड का प्रॉब्लम आ रहा है। क्वेश्चन नंबर इलेवन देखिए, इसका सही आंसर होगा गोलकनाथ बनाम पंजाब राज्य, ठीक है, गोलकनाथ बनाम पंजाब राज्य मामला उन्नीस सौ सड़सठ, ठीक है, 1967, ठीक है, उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी में सर्वोच्च न्यायालय ने संसद की संविधान संशोधन शक्ति पर सीमा आरोपित की थी। निम्नलिखित में से कौन सा एक सुमेलित नहीं है? अच्छे से देखिए और आंसर कीजिए।
हम्म, निम्नलिखित में से कौन सा एक सुमेलित नहीं है, बताइए। नाथुला अरुणाचल प्रदेश, लिपुलेख उत्तराखंड, रोहतांग हिमाचल प्रदेश, पालघाट केरल। देखिए बाबू, क्वेश्चन नंबर 12 का सही आंसर होगा नाथुला अरुणाचल प्रदेश, ये सही नहीं है। नाथुला कहाँ है? नाथुला दर्रा है सिक्किम में है, है ना, ये कहाँ है? सिक्किम में है। बाकी तीनों जो है वो बिल्कुल ठीक है। यूएनएससी का तात्पर्य है, यूएनएससी, यूएनएससी का मतलब है, तात्पर्य है क्या है? यूएनएससी का तात्पर्य है क्वेश्चन नंबर 13, देखिए इसका सही आंसर होगा संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद, ठीक है, संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद, यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल, ठीक है। अच्छा, यूएन सिक्योरिटी काउंसिल यहां पे सिर्फ हो गया है। इसके 5 अस्थायी और 10 अस्थायी सदस्य हैं, 5 अस्थायी और 10 अस्थायी सदस्य, ठीक है, 10 अस्थायी सदस्य हैं। ये संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्य अंग है। अमेरिका, रूस, चीन, ब्रिटेन, फ्रांस इसके अस्थायी सदस्य हैं। किस स्थान पर आदिवासियों ने अंग्रेजों के खिलाफ विद्रोह किया, बताइए। कहा जा रहा है कि किस स्थान पर आदिवासियों ने अंग्रेजों के खिलाफ विद्रोह किया? बिहार, पंजाब, सिंध या काठियावाड़। क्वेश्चन नंबर 14 का सही जो आंसर होगा बिहार। वैसे तो अब ये बिहार नहीं झारखंड में होगा, और बिहार में भी कई विद्रोह हुए। जैसे अगर हम लोग बात करें, यहाँ पे लिखा हुआ नहीं है कि आ, कब किया, कहाँ किया, ऐसे नहीं लिखा हुआ है, है ना, तो थोड़ा सा क्वेश्चन में भी आ, कमी है। देखिए यहाँ पर अगर हम लोग बात करें बिहार के क्षेत्र में, इन क्षेत्रों में तो आ, थोड़े कम है आदिवासी। तो बिहार के क्षेत्र में जैसे अगर बात करें तो छोटा नागपुर का विद्रोह हुआ था, है ना, छोटा नागपुर, तो छोटा नागपुर का हो और मुंडा विद्रोह, छोटा नागपुर में हो विद्रोह हुआ था, मुंडा विद्रोह हुआ था, ठीक है, मुंडा विद्रोह हुआ था। या फिर इसके अलावा बात करें तो संथाल विद्रोह, ठीक है, संथाल विद्रोह हुआ था। ये सब वर्तमान में ये सब झारखंड में है, अभी भी बिहार के संदर्भ में ही क्वेश्चन पूछते हैं, ठीक है, तो ये सब चीजें याद रखनी है। मोतीलाल नेहरू स्वराज दल के नेता थे, निम्न में से कौन दल में नहीं था? जैसा कि आपको पता है कि स्वराज दल की स्थापना सी आर दास और मोतीलाल नेहरू, है ना, सी आर दास और मोतीलाल मोतीलाल नेहरू। सी आर दास और मोतीलाल नेहरू ने मिलकर के और 1923 ईस्वी में इसकी स्थापना की थी, ठीक है, स्वराज दल की स्थापना की थी। अब कहा जा रहा है कि इनमें से कौन से नेता उसमें नहीं थे, तो देखिए सी राजगोपालाचारी इससे संबंधित नहीं है, ठीक है, सी राजगोपालाचारी इससे संबंधित नहीं है। स्वराज पार्टी की स्थापना 1923 ईस्वी में किया गया था और श्रीनिवास आयंगर मद्रास प्रांत में, ठीक है, मद्रास के क्षेत्र में, मद्रास प्रांत स्वराज पार्टी के ये मद्रास प्रांत में इससे संबंधित थे। चितरंजन दास तो मैंने बता ही दिया। विठल भाई पटेल की बात करें तो 1925 ईस्वी में, 1925 ईस्वी में, 1925 में विठल भाई पटेल का सेंट्रल लेजिस्लेटिव केंद्रीय विधानमंडल में, ठीक है, केंद्रीय विधानमंडल, ठीक है, केंद्रीय विधानमंडल में एक बहुत ही महत्वपूर्ण उपलब्धि इनकी थी, विठल भाई पटेल की थी, ठीक है, इनको अध्यक्ष चुना गया था, इनको अध्यक्ष चुना गया था। इबोला वायरस का नाम लिया गया है, बताइए। बिल्कुल इबोला वायरस का नाम लिया गया है। क्वेश्चन नंबर 16 देखिए, इसका सही आंसर होगा एक नदी के नाम पर, ठीक है। इबोला वायरस की पहचान सर्वप्रथम 1976 में हुई थी, 1976 में, 1976 में इसकी पहचान हुई थी। और ये अफ्रीका महाद्वीप में नदी है, ठीक है, अफ्रीका महाद्वीप में कांगो, ठीक है, कांगो जो नदी है इसके पास स्थित एक गांव में आ, इसका नामकरण किया गया था, ठीक है, गांव का नाम है इबोला और नदी का नाम, तो इसी के नाम पर इसका नाम इबोला वायरस किया गया, ठीक है। इबोला एक ऐसा वायरस है जो आदमी को संपर्क में आने से ये एक दूसरे को हो जाता है, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सी रेखा दो देशों के बीच सीमांकन रेखा नहीं होता, बताइए। हम्म निम्नलिखित में से कौन सी रेखा दो देशों के बीच सीमांकन रेखा नहीं है, नहीं होता। क्वेश्चन नंबर 17, साफ साफ आंसर दिख रहा है, अंतरराष्ट्रीय तिथि रेखा या अंतरराष्ट्रीय दिनांक रेखा, है ना, ये नहीं है। बाकी ये सब तो है ही, मैकमोहन, रेडक्लिफ और डूरंड रेखा, है ना। ये किसके किसके बीच में है, जल्दी से कमेंट में आप लोग बता दीजिए। ये तो है ही भारत पाक के बीच में है, ठीक है, और ये पाकिस्तान अफगानिस्तान के बीच में है, ठीक है, चीन और भारत के बीच में है। विच्छेदक नदी के घुमाव, ठीक है, विच्छेदक नदी के घुमाव में बनी झील को क्या कहते हैं? बताइए, विच्छेदक नदी के घुमाव में बनी झील को क्या कहते हैं? देखिए बाबू, इसको बोलते हैं ऑक्सबो झील, ठीक है, ऑक्सबो लेक इसको कहा जाता है। इसको कहा जाता है गोखुर झील, ठीक है, इसको गोखुर झील कहा जाता है, ठीक है, गोखुर झील। होता क्या है कि नदियां जब ऐसे बहती हैं तो ऐसे बहते हुए फिर ऐसे बहती हैं, ठीक है, और ऐसे बहती हैं और ऐसे बहती हैं, तो ये वाली जो आकृति बनती है, ठीक है, ये वाली जो आकृति बनती है ऐसे, ठीक है, इसमें ऐसे जो जल रहता है इसको बोलते हैं झील। और ये ऐसा आप लोगों को लग रहा होगा कि ये गाय के या बैल के, है ना, बैल का जो पैर होता है उसके शेप का है, तो इसी को कहा जाता है ऑक्सबो लेक या गोखुर झील। और गोखुर झील का निर्माण कब होता है? जब नदियां विसर्प मार्ग पर चलती हैं, मतलब कि ऐसे ऐसे रास्तों पर चलती हैं, इसको विसर्प मार्ग कहा जाता है। गांधार कला किसके अधीन फली फूली? बताइए। कहा जा रहा है कि गांधार कला किसके अधीन फली फूली? कुषाण काल, सातवाहन काल, गुप्त काल या मौर्य काल। क्वेश्चन नंबर 19, देखिए इसका सही आंसर होगा कुषाण काल में, ठीक है, कुषाण वंश में, कुषाण काल में इसका सबसे ज्यादा विकास हुआ, ठीक है। देखिए कुषाण काल में कुषाण का एक शासक था कनिष्क, और कनिष्क के समय में इसका सर्वाधिक विकास हुआ था, ठीक है, गांधार कला का सर्वाधिक विकास कनिष्क के ही शासनकाल में हुआ था। अब बात आती है कि कुषाण वंश की स्थापना किसने की थी, तो इसकी स्थापना कुजुल कडफिसस, है ना, कडफिसस, कुजुल कडफिसस के द्वारा इसकी स्थापना की गई थी। जहां कोई कानून नहीं होता वहां कोई स्वतंत्रता नहीं होती, यह किसने कहा था? जहां कोई कानून नहीं होता वहां कोई स्वतंत्रता नहीं होती, यह किसने कहा था? क्वेश्चन नंबर 20, देखिए ये है लॉक महोदय, जॉन लॉक इनका नाम था, ठीक है, जॉन लॉक। आकाशगंगा मंदाकिनी सबसे पहले देखी थी। आकाशगंगा मंदाकिनी इनमें से किसने सर्वप्रथम देखी थी? बताइए। आकाशगंगा मंदाकिनी सर्वप्रथम किसने देखी थी? क्वेश्चन नंबर 21, देखिए इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए गैलीलियो ने, ठीक है, ऑप्शन ए गैलीलियो ने।
देखिए सबसे पहले बात आती है कि ये मंदाकिनी कहते किसको हैं, है ना, मंदाकिनी कहते किसको हैं? तो तारों का एक ऐसा समूह जो धुंधला सा दिखाई देता है और तारों के निर्माण की प्रक्रिया की शुरुआत गैस पुंज के द्वारा हुई थी, ठीक है, वही जो है मंदाकिनी कहलाता है। इसको अंग्रेजी में बोलते हैं गैलेक्सी, ठीक है, इसको क्या बोलते हैं? इसको गैलेक्सी बोलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा सबसे सशक्त स्कंदक है? बताइए, इनमें से कौन सा सबसे सशक्त स्कंदक है? क्वेश्चन नंबर 22। देखिए इसका सही आंसर होगा एल्यूमिनियम क्लोराइड, ठीक है, A L C L three, A L C L three. किस पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत समाज के समाजवादी ढांचे के स्थापना का संकल्प लिया गया था? क्वेश्चन नंबर 23। बिल्कुल मंदाकिनी दुग्ध मेखला। किस पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत समाज के समाजवादी ढांचे के स्थापना का संकल्प लिया गया था? क्वेश्चन नंबर 23। देखिए इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी, द्वितीय पंचवर्षीय योजना, है ना। द्वितीय पंचवर्षीय योजना 1956 ईस्वी में, नाइनटीन फिफ्टी, 1956, 1956 ईस्वी में औद्योगिक नीति में समाजवादी ढंग से समाज की स्थापना स्वीकार किया गया था। अब बात आती है कि द्वितीय पंचवर्षीय योजना का काल मतलब समय कब से कब तक रहा है, तो 1956 से 1956 से 1961 तक का इसका समय रहा है, ठीक है। और किस पर आधारित था? तो यह योजना महालनोबिस मॉडल पर आधारित था, ठीक है, महालनोबिस मॉडल, महालनोबिस मॉडल पर यह आधारित था, ठीक है। इसका मेन जो उद्देश्य था, द्वितीय पंचवर्षीय योजना का मुख्य उद्देश्य था औद्योगिकरण की प्रक्रिया शुरू करना। दूसरा पंचवर्षीय योजना का किसने कहा था आजादी हमारी पहुंच के अंतर्गत है, हमें इसे कसकर पकड़ना चाहिए? किसका कथन है ये? किसने कहा था आजादी हमारी पहुंच के अंतर्गत है, हमें इसे कसकर पकड़ना चाहिए? क्वेश्चन नंबर 24। देखिए इसका सही जो आंसर होगा वो होगा महात्मा गांधी, ठीक है, महात्मा गांधी। जैसा कि आपको पता है कि भारत छोड़ो आंदोलन का आह्वान गांधी जी के द्वारा किया गया था और भारत छोड़ो आंदोलन 9 अगस्त 1942 ईस्वी को शुरू किया गया था, है ना। और इसी में गांधी जी ने कहा था, इसी में एक तो नारा दिया था करो या मरो का नारा इन्होंने दिया था, ठीक है। और इसी में इन्होंने गांधी जी ने कहा था कि आजादी हमारी पहुंच के अंतर्गत है, इसे हमें कस कर पकड़ना चाहिए। भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान ही गांधी जी ने यह कथन कही थी, ठीक है। भारतीय उपमहाद्वीप में कृषि के प्राचीनतम साक्ष्य कहां से प्राप्त हुए हैं? भारतीय उपमहाद्वीप में भारतीय उपमहाद्वीप में कृषि के प्राचीनतम साक्ष्य कहां से प्राप्त हुए हैं? लोथल, हड़प्पा, मेहरगढ़ या मुंडीगाक? बताइए। क्वेश्चन नंबर 25, इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी मेहरगढ़, ठीक है, मेहरगढ़। कोल्डिहवा की अगर हम लोग बात करें तो कोल्डिहवा से चावल का साक्ष्य मिला है, ठीक है, कोल्डिहवा से चावल का साक्ष्य मिला है। लोथल गुजरात में है, गुजरात में है। और जैसा कि आपको पता है कि लोथल अभी चर्चा में भी था, ठीक है, आ, लोथल जो है अभी चर्चा में है, विश्व विरासत सूची में इसको शामिल किया गया है लोथल को। और यह एक बंदरगाह है, ठीक है, यह एक बंदरगाह था लोथल, है ना। दिए गए ताप पर गैस की एक निश्चित मात्रा का आयतन दाब का व्युत्क्रमानुपाती, ठीक है, व्युत्क्रमानुपाती होता है। यह निष्कर्ष किस नियम से निकलता है? यह निष्कर्ष किस नियम से निकलता है? क्वेश्चन नंबर 26, देखिए इसका सही आंसर होगा बॉयल का नियम, ठीक है, बॉयल का नियम। मुखौटा नृत्य का संबंध किस नृत्य शैली से है? मुखौटा नृत्य का संबंध किस नृत्य शैली से है? बिल्कुल सुमार को, सुनील कुमार, है ना, बहुत बढ़िया। हाँ, अमित कुमार, रंगनाथ राव ने उन्नीस सौ चौवन में, बहुत बढ़िया आंसर कर रहे हैं आप लोग। मुखौटा नृत्य का संबंध किस नृत्य शैली से है? क्वेश्चन नंबर 27, देखिए इसका सही जो आंसर होगा वो होगा कथकली। कहाँ का नृत्य है? ये केरल का नृत्य है, है ना। ये कहाँ का नृत्य है? ये केरला का नृत्य है। कुचिपुड़ी ये कहाँ का है? आंध्र प्रदेश का है, ठीक है, ये आंध्र प्रदेश का नृत्य है। ओडिसी उड़ीसा का नृत्य है, ठीक है, ये उड़ीसा का नृत्य है। मणिपुरी तो नाम से ही पता चल रहा है, मणिपुर का नृत्य होगा ये। निम्न में से कौन विश्व के नवीन बलित पर्वत, ठीक है, नवीन बलित पर्वत का उदाहरण प्रस्तुत करता है?
बताइए, निम्न में से कौन विश्व के नवीन बलित पर्वत का उदाहरण प्रस्तुत करता है? क्वेश्चन नंबर 28। देखिए इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी आल्प्स, ठीक है, आल्प्स विश्व के नवीन बलित पर्वत का यह उदाहरण है, ठीक है। नवीन बलित पर्वत का निर्माण कब हुआ था बाबू? तो इसका निर्माण तृतीयक युग में हुआ है, ठीक है। जितने भी नवीन बलित पर्वत का निर्माण हुआ है वो तृतीय युग में हुआ है। बलित पर्वत जो है वो सर्वाधिक ऊंचे होते हैं, ठीक है, सर्वाधिक ऊंचे बलित पर्वत ही होते हैं। जैसे अगर बात करें तो हिमालय भी बलित पर्वत का उदाहरण है, इसको इंग्लिश में बोलते हैं फोल्डेड माउंटेन, ठीक है। हिमालय भी बलित पर्वत है, हिमालय भी बलित पर्वत का ही उदाहरण है। या इसके अलावा बात करें तो रॉकी है, रॉकी पर्वत है, या एंडीज पर्वत है, ठीक है, एंडीज पर्वत है। ये सब के सब जो है वो फोल्डेड माउंटेन के उदाहरण है, मोड़दार पर्वत के उदाहरण, बलवित पर्वत के उदाहरण है, ठीक है। हाँ, अरावली जो है वो सबसे प्राचीन है, सर्वाधिक प्राचीन, ठीक है, और इसकी सर्वाधिक ऊंची चोटी है गुरु शिखर, गुरु शिखर, ठीक है, गुरु शिखर। क्षुधित पाषाण के रचयिता कौन है? क्षुधित पाषाण के रचयिता कौन है? क्वेश्चन नंबर 29, देखिए इसका सही आंसर होगा रविंद्रनाथ टैगोर। हंग्री स्टोन, ठीक है, हंग्री स्टोन, हंग्री स्टोन क्षुधित पाषाण के रचयिता रविंद्रनाथ टैगोर हैं, ठीक है। इन्होंने पोस्ट ऑफिस, गार्डनर, इन सब की रचना भी इनके द्वारा ही की गई। एक पोलो टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं? पोलो टीम में, ठीक है, पोला हो गया, पोलो टीम में, एक पोलो टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं यह पूछा जा रहा है, बताइए। थोड़ा सा शेयर कर दीजिए क्लास को, थोड़ा जितना हो सके आप लोग शेयर कर दीजिए, क्योंकि बहुत कम लोग अभी तक लाइव हैं, कम से कम 500 लोग तो लाइव होने ही चाहिए, 500 से 1000। एक पोलो टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं? क्वेश्चन नंबर 30, देखिए इसका सही आंसर होगा 4, ठीक है। पोलो में 4 खिलाड़ी होते हैं, जबकि अगर वाटर पोलो की बात करें तो 7 है ना, वाटर पोलो में, वाटर पोलो में 7 खिलाड़ी होते हैं, ठीक है। वॉलीबॉल में 6 खिलाड़ी होते हैं, वॉलीबॉल, वॉलीबॉल में कितने खिलाड़ी होते हैं? 6 खिलाड़ी होते हैं, ठीक है। और जिम्नास्टिक में 8 खिलाड़ी होते हैं, जिम्नास्टिक में 8 खिलाड़ी होते हैं।
विश्व थायराइड दिवस कब मनाया जाता है? बताइए, विश्व थायराइड दिवस कब मनाया जाता है? 24 मई, 20 मई, 25 मई या 26 मई? क्वेश्चन नंबर 31 देखिए इसका सही आंसर होगा 25 मई को, ठीक है, 25 मई को मनाया जाता है। थायराइड तो आपको पता ही है कि ये किसकी कमी से होता है, है ना, ये किसकी कमी से होता है बताइए आप लोग। थायराइड आयोडीन की कमी से होता है, है ना, आयोडीन की कमी से होने वाली बीमारी है। किस चीनी जनरल ने कनिष्क को हटाया था? क्वेश्चन नंबर 32, कनिष्क, कनिष्क को हटाया था। क्वेश्चन नंबर 32 देखिए इसका सही आंसर होगा पेन चाओ, ठीक है, ऑप्शन ए पेन चाओ। कुषाण वंश का सबसे महान शासक था ये कनिष्क। अभी जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया ये किस वंश से संबंधित था, तो ये कुषाण वंश से संबंधित था, ठीक है, कुषाण वंश से ये संबंधित था। और इसी के समय में चतुर्थ बौद्ध संगीति हुई थी, है ना, चतुर्थ बौद्ध संगीति इसी के समय में हुई थी। कहाँ पर बाबू? तो कुंडलवन, कुंडलवन कश्मीर में हुई थी, ठीक है, कुंडलवन कश्मीर में हुई थी। कमेंट में जल्दी से बताइए कि ये बौद्ध धर्म के किस शाखा को मानता था। यहीं पर बौद्ध धर्म दो संप्रदाय में डिवाइड हो गया था, एक हीनयान और एक महायान, ठीक है, एक महायान, हीनयान और महायान में डिवाइड हो गया था, ठीक है। इसकी राजधानी जो है कनिष्क की राजधानी थी पुरुषपुर, पुरुषपुर मतलब कि पेशावर, वर्तमान में जो पेशावर है इसकी राजधानी थी। आगे चलते हैं, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत भारत सरकार का दायित्व है कि वह बाह्य आक्रमण एवं आंतरिक अशांति से राज्यों की रक्षा करे? बताइए। बहुत बढ़िया, महायान संप्रदाय से, है ना। क्वेश्चन नंबर 33, इसका सही आंसर होगा अनुच्छेद 355, ठीक है, अनुच्छेद 355। 352 में जैसा कि आपको पता है कि आपातकाल की उद्घोषणा है, है ना, आपातकाल, आपातकाल की उद्घोषणा है। भारतीय चारागाह एवं चारा अनुसंधान संस्थान स्थित है 34, इसका सही आंसर होगा झांसी में।
मिलीबग किस फसल से संबंधित है? मिलीबग किस फसल से संबंधित है? क्वेश्चन नंबर 35, देखिए इसका सही आंसर होगा सरसों के फसल से यह संबंधित है। ठीक है, गेहूं में करनाल वंट रोग होता है, करनाल, करनाल वंट, ठीक है, करनाल वंट रोग गेहूं में होता है। ठीक है, हाइड्रोजन के रेडियो सक्रिय समस्थानिक को कहते हैं, बताइए। Good morning, good morning. Hydrogen के रेडियो सक्रिय समस्थानिक को क्या कहते हैं? क्वेश्चन नंबर 36, देखिए इसको बोलते हैं ट्राइटियम। ठीक है, ट्राइटियम कहा जाता है। हाइड्रोजन के तीन समस्थानिक होते हैं, एक होता है प्रोटियम, एक होता है प्रोटियम और एक होता है ड्यूट्रियम और एक होता है ट्राइटियम। ठीक है, इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी। सतलज एवं काली नदियों के बीच हिमालय का कौन सा प्रादेशिक विभाग स्थित है? बताइए। कहा जा रहा है कि सतलज नदी और काली नदी के बीच, है ना, सतलज नदी और काली नदी के बीच हिमालय का कौन सा प्रादेशिक विभाग स्थित है? क्वेश्चन नंबर 37, देखिए इसका सही आंसर होगा कुमायूं हिमालय, ऑप्शन बी। ठीक है, कुमायूं हिमालय। पंजाब हिमालय की अगर बात करें तो ये सिंधु और सतलज के बीच, बीच में है। सिंधु नदी से सतलज, सिंधु और सतलज नदी के बीच में पंजाब हिमालय है। नेपाल हिमालय काली और तीस्ता, ठीक है, काली नदी और तीस्ता नदी, ठीक है, काली नदी और तीस्ता नदी के बीच में है। असम हिमालय तीस्ता और दिहांग, ठीक है, तीस्ता नदी और दिहांग नदी के बीच में असम हिमालय की अवस्थिति है। ठीक है, कौन व्यक्तिगत स्वतंत्रता से संबंधित है? बताइए, कौन व्यक्तिगत स्वतंत्रता से संबंधित है? बंदी, प्रत्यक्षीकरण, उत्प्रेषण, प्रतिषेध या परमादेश। देखिए इसका सही आंसर होगा बंदी प्रत्यक्षीकरण। ठीक है, बंदी प्रत्यक्षीकरण। बंदी प्रत्यक्षीकरण कहने का मतलब होता है कि बंदी व्यक्ति को प्रत्यक्ष किया जाए। ठीक है, बंदी व्यक्ति को प्रत्यक्ष किया जाए मतलब बंदी व्यक्ति को निकटवर्ती कोर्ट या न्यायालय के समक्ष 24 घंटे के अंदर हाजिर करो। ठीक है, 24 घंटे के अंदर न्यायालय के समक्ष उसको हाजिर करो, यह होता है बंदी प्रत्यक्षीकरण। ठीक है।
लोकसभा का कार्यकाल पूरा होने के पहले भंग किया जा सकता है, बताइए। लोकसभा का कार्यकाल पूरा होने के पहले भंग किया जा सकता है। जैसा कि आपको पता है कि लोकसभा का कार्यकाल कितने दिन का होता है? पांच साल का होता है, ठीक है, पांच साल का होता है, तो इसको भंग किया जा सकता है उससे पहले। देखिए इसका सही आंसर होगा प्रधानमंत्री की सिफारिश पर राष्ट्रपति के द्वारा इसको भंग किया जा सकता है, ठीक है। किस अनुच्छेद में ऐसा कहा गया है? अनुच्छेद पचासी दो, अनुच्छेद पचासी दो में ऐसी बात कही गई है। प्रकाश का वेग अधिकतम होता है, प्रकाश का वेग अधिकतम होता है, प्रकाश का वेग अधिकतम होता है। क्वेश्चन नंबर चालीस, देखिए इसका सही आंसर होगा प्रकाश का वेग अधिकतम निर्वात में होता है, ठीक है, निर्वात में, निर्वात में कितना होता है बाबू? निर्वात में अगर बात करें तो 2.99 into ten to the power ten to the power eight metre per second, यही होता है ना, निर्वात में इतना होता है, ठीक है। हिंदू वृद्धि दर किस वृद्धि दर से संबंधित है, बताइए। हिंदू वृद्धि दर किस वृद्धि दर से संबंधित है? क्वेश्चन नंबर 41, देखिए इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी, राष्ट्रीय आय, ठीक है, राष्ट्रीय आय। सबसे पहले 1981 में इसका उपयोग किया गया था, हिंदू वृद्धि दर शब्द का उपयोग किया गया था अमेरिकी इकोनॉमिक एसोसिएशन में आ, बोला था राज कृष्ण ने, प्रोफेसर राज कृष्ण ने, ठीक है, हिंदू वृद्धि दर का उल्लेख किया था। उच्चतम लवणता पाई जाती है, बताइए, उच्चतम लवणता पाई जाती है। क्वेश्चन नंबर 42, देखिए बाबू अगर इसमें देखा जाए ना तो आप लोग काफी कंफ्यूज होते हैं। वान झील टर्की में है, ठीक है, वान झील कहाँ है? ये टर्की में है, और इसकी जो लवणता है वह है 330 परसेंट, ठीक है, 330 परसेंट इसकी लवणता है इसमें। और मृत सागर में आप लोग कंफ्यूज करते हैं हमेशा, जबकि मृत सागर का लवणता 238 है, ठीक है, 238 प्रतिशत मृत सागर की लवणता है। लाल सागर में 36 से 41 प्रतिशत है, मात्र 36 से 41 प्रतिशत लवणता लाल सागर में है, ठीक है। तो ग्रेट साल्ट लेक 220 परसेंट है, इसमें 220 परसेंट है। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की नियुक्ति होती है?
क्वेश्चन नंबर 43, अनुच्छेद 148, ठीक है, अनुच्छेद 148 कैद, ठीक है, कितने साल के लिए होता है बाबू? सिक्स ईयर या सिक्सटी फाइव ईयर्स, दोनों में से कोई पूरा हो जाए। भारत में संघ राज्यों का प्रशासन होता है, भारत में हम्म, नहीं, मृत सागर में लवणता है लेकिन सबसे ज्यादा वान झील में है, चेक कर लीजिएगा आप लोग। भारत में संघ राज्यों का प्रशासन होता है। क्वेश्चन नंबर 44, देखिए इसका सही आंसर होगा राष्ट्रपति द्वारा, ठीक है, राष्ट्रपति के द्वारा। जो यूटी होते हैं ना, यूटी होते हैं वो राष्ट्रपति के द्वारा शासित होते हैं। सर्वाधिक सर्वाधिक विद्युत चालकता वाला तत्व क्या है बताइए? चांदी, कॉपर, एल्यूमिनियम या लोहा? 45 बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन है। सबसे ज्यादा विद्युत चालकता है किसमें? चांदी में है, ठीक है, चांदी में। देखिए जिन पदार्थों में विद्युत प्रतिरोधकता काफी कम होती है उसमें चालकता ज्यादा होती है, तो सबसे ज्यादा जो है वो चांदी में है, इसके बाद कॉपर में है, इसके बाद एल्यूमिनियम में है, तब लोहा में है, ठीक है। प्रथम वास्तविक मेहराब की सल्तनत कालीन स्मारक में दृश्यातीत है, बताइए। क्वेश्चन नंबर 46, देखिए इसका सही आंसर होगा बलबन का मकबरा, ठीक है, बलबन का मकबरा। बलबन का मकबरा है कहाँ पर? इसको बलबन का मकबरा जो है किलाए राय पिथौरा भी कहा जाता है, ठीक है, और ये वर्गाकार है। कैसा है बाबू? तो ये वर्गाकार है, ठीक है। कुतुबुद्दीन ऐबक जो है इसने अजमेर में ढाई दिन का झोपड़ा बनवाया था, ठीक है। अलाई दरवाजा की अगर बात करें तो अलाई दरवाजा का निर्माण किसके द्वारा करवाया गया था? अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा, ठीक है, अलाउद्दीन अलाउद्दीन खिलजी द्वारा। निम्नलिखित में से किस स्थल से युगल समाधान संस्कार का प्रमाण मिला है? बताइए। निम्नलिखित में से किस स्थल से युगल समाधान संस्कार का प्रमाण मिला है? क्वेश्चन नंबर 47, देखिए बाबू इसका सही आंसर होगा लोथल। युगल समाधान कहने का मतलब यह हुआ कि एक कब्र से दो दो सौ के साक्ष्य मिले हैं कि एक ही जगह दफनाया जाता था, ठीक है, एक ही जगह दफनाया जाता था। लोथल की अगर बात करें तो ये भोगवा नदी के किनारे है। अभी जैसा कि इसके बारे में मैंने बताया भी कि ये कहाँ है, ये गुजरात में अवस्थित है, ठीक है। गोदीवाड़ा भी यहाँ से मिला है, ठीक है, गोदीवाड़ा यहाँ से, गोदीवाड़ा भी बहुत बड़ा, गोदीवाड़ा भी यहाँ से प्राप्त हुआ है। निम्नलिखित संविधान की अवधारणा ने सर्वप्रथम कहाँ जन्म लिया, बताइए। क्वेश्चन नंबर 48, देखिए इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी फ्रांस, ठीक है, फ्रांस में। विश्व का पहला संविधान ब्रिटेन का संविधान है, यह भी याद रखिएगा। विश्व का प्रथम संविधान, विश्व का प्रथम संविधान ब्रिटेन का संविधान है। सबसे बड़ा और लिखित संविधान भारत का संविधान है, ठीक है। भूमध्य रेखा निम्नलिखित में से किस देश से होकर नहीं गुजरती है, बताइए। भूमध्य रेखा निम्नलिखित में से किस देश से होकर नहीं गुजरती है? केनिया, मैक्सिको, इंडोनेशिया या ब्राजील। क्वेश्चन नंबर 49, देखिए इसका सही जो आंसर होगा वो होगा मैक्सिको, ठीक है, मैक्सिको। ओम का नियम क्या परिभाषित करता है? क्वेश्चन नंबर 50, ओम का नियम बताइए, ओम का नियम क्या परिभाषित करता है? प्रतिरोध, केवल धारा, केवल वोल्टता, धारा और वोल्टता दोनों। देखिए इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी, धारा और वोल्टता दोनों, ठीक है, धारा और वोल्टता दोनों। निम्नलिखित में से किस एक में रजत नहीं होता, बताइए। रजत नहीं होता, इनमें से किस में रजत नहीं होता? क्वेश्चन नंबर 51, देखिए ये जर्मन सिल्वर जो होता है, जर्मन सिल्वर, इसमें रजत नहीं होता है, ठीक है। जर्मन सिल्वर तांबा, जस्ता और निकल से बनाया जाता है, तांबा, जस्ता और निकल से, ठीक है, तांबा, जस्ता और निकल से जर्मन सिल्वर का निर्माण किया जाता है, ठीक है। सुपर बाजार होता है एक, सुपर बाजार होता है एक।
सुपर बाजार होता है क्वेश्चन नंबर 52। देखिए इसका सही आंसर होगा फुटकर विक्रय संगठन, फुटकर विक्रय संगठन। मेरठ में विद्रोह आरंभ हुआ, मेरठ में विद्रोह आरंभ हुआ। क्वेश्चन नंबर 53, मेरठ में विद्रोह आरंभ हुआ 53। देखिए इसका सही आंसर होगा 10 मई अठारह सौ सत्तावन को, है ना। ये आंदोलन अठारह सौ सत्तावन की क्रांति होना था 31 मई को, ठीक है, 31 मई अठारह सौ सत्तावन को, लेकिन अचानक से ये 10 मई अठारह सौ सत्तावन को मेरठ में हो जाता है। किसके नेतृत्व में होता है बाबू? तो कदम सिंह के नेतृत्व में, है ना, कदम सिंह के नेतृत्व में। जब सिपाहियों को कोर्ट मार्शल किया गया था तो कदम सिंह इनको वहीं पर मेरठ में छुड़ा करके और जो अंग्रेज सिपाही थे उनको मार करके और अपने साथियों को लेकर के और चले जाते हैं, है ना। किस गवर्नर जनरल पर महाभियोग का मुकदमा चलाया गया? किस गवर्नर जनरल पर महाभियोग का मुकदमा चलाया गया? Warren Hastings, Lord Clive, Lord Cornwallis या लॉर्ड वेलेजली। 54। देखिए इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए वारेन हेस्टिंग्स, ठीक है। वारेन हेस्टिंग्स बंगाल का पहला गवर्नर जनरल था जिन पर महाभियोग का प्रस्ताव लाया गया था। फेरिक ऑक्साइड में लोहे की संयोजकता है, फेरिक ऑक्साइड में लोहे की संयोजकता है 55। देखिए इसका सही आंसर होगा 3, ठीक है, F E two O three, F E two O three, ठीक है। आगे है, जैसे जैसे अर्थव्यवस्था विकसित होती है राष्ट्रीय आय में तृतीय क्षेत्र का अंश। जैसे जैसे अर्थव्यवस्था विकसित होती है राष्ट्रीय आय में तृतीय क्षेत्र का अंश, क्वेश्चन नंबर 56। देखिए इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी, बढ़ता जाता है, ठीक है, बढ़ता जाता है। तृतीय क्षेत्र के अंतर्गत क्या क्या आता है? परिवहन, व्यापार, शिक्षा, होटल, सरकारी प्रशासन, ये सब। नर्मदा घाटी किन पर्वत श्रृंखलाओं के बीच स्थित है? नर्मदा घाटी किन पर्वत श्रृंखलाओं के बीच स्थित है?
बताइए। क्वेश्चन नंबर 57 देखिए इसका सही आंसर होगा सतपुड़ा और विंध्याचल, ठीक है, सतपुड़ा और विंध्याचल के बीच। सोडियम क्लोराइड में क्या होता है? सोडियम क्लोराइड में क्या होता है? सोडियम क्लोराइड में क्या होता है? NaCl, सोडियम क्लोराइड, इसमें क्या होता है? क्वेश्चन नंबर 58 देखिए विद्युत संयोजी बंध, ठीक है, विद्युत संयोजी बंध होते हैं, ठीक है, इलेक्ट्रोवालेंट बॉन्ड। भारत के संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा एक संशोधन संघ शासित प्रदेश दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में संपरिवर्तित करता है? 59, क्वेश्चन नंबर 59 बताइए, इसका सही आंसर होगा उनहत्तरवां संविधान संशोधन। कब किया गया था ये? उन्नीस सौ इक्यानवे में किया गया था, है ना। उन्नीस सौ इक्यानवे के द्वारा राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र का दर्जा दिल्ली को दिया गया, ठीक है। हाँ, अब सत्तरवां संविधान संशोधन जो है वो इसके तहत दिल्ली और पौंडीचेरी, ठीक है, दिल्ली और पौंडीचेरी में, दिल्ली और पौंडीचेरी में राष्ट्रपति को निर्वाचक मंडल में शामिल कर लिया गया, ठीक है। कब हुआ था ये? उन्नीस सौ बानवे में हुआ था, 1992 में हुआ था। अब्दुल रजाक विजयनगर आया था, अब्दुल रजाक विजयनगर आया था, बताइए। देवराय प्रथम के राज्यकाल में, देवराय द्वितीय, कृष्ण देवराय के राज्यकाल में या वीर विजय के राज्यकाल में? क्वेश्चन नंबर 60 का सही आंसर होगा देवराय द्वितीय के राज्यकाल में ही आया था, ठीक है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा, देवराय द्वितीय के समय में आया था। देवराय द्वितीय, इनका कार्यकाल 1442 से 46 तक रहा था, ठीक है, 1442 से 1446 तक इनका कार्यकाल रहा था, 1442 से 46 तक रहा था। और इसी के समय में ये अब्दुल रजाक विजयनगर आया था, ठीक है। निकोलो कोंटी देवराय प्रथम के शासनकाल में आया था, ठीक है। देवराय प्रथम के शासनकाल में निकोलो कोंटी, ठीक है, निकोलो कोंटी देवराय प्रथम के समय में आया था, ठीक है। 1420 ईस्वी में ये आया था, 1420 में। गांधी जी का नमक सत्याग्रह किस आंदोलन का हिस्सा था? बताइए। गांधी जी का नमक सत्याग्रह किस आंदोलन का हिस्सा था? क्वेश्चन नंबर 61, देखिए इसका सही आंसर होगा सविनय अवज्ञा आंदोलन का, ठीक है, सविनय अवज्ञा आंदोलन का ये हिस्सा था। आपको बता दूं कि गांधी जी के द्वारा 12 मार्च 1930 ईस्वी को यह आंदोलन की शुरुआत की जाती है और 6 अप्रैल को, ठीक है, 6 अप्रैल 1930 को नमक बनाकर, ठीक है, नमक बनाकर ये नमक कानून को तोड़ते हैं, ठीक है, नमक कानून को ये तोड़ते हैं। तो ये चीज याद रखना है। आवश्यकताओं की मांग कैसे होती है? 62, आवश्यकताओं की मांग कैसी होती है? क्वेश्चन नंबर 62, देखिए इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी, पूरी तरह से अलोचनीय, ठीक है, पूरी तरह से आलोचनीय। लोचहीन की अगर हम लोग बात करें तो इसका मतलब यह होता है, ठीक है, देखिए जो वस्तु जितनी ही आवश्यक होती है उसकी लोच उतनी ही कम हो जाती है, ठीक है। निक्षालन और ऑक्सीकरण द्वारा निर्मित मृदा कौन सी होती है? निक्षालन और ऑक्सीकरण द्वारा निर्मित मृदा कौन सी होती है? 63, देखिए इसका सही आंसर होगा मखराला मिट्टी, ठीक है, मखराला मिट्टी ऑप्शन बी, ठीक है, मखराला मिट्टी या इसको हम कह सकते हैं लेटेराइट मिट्टी, ठीक है, लेटेराइट मिट्टी, ठीक है, लेटेराइट मिट्टी ये चाय के लिए उपयुक्त मिट्टी होती है। सर्वाधिक क्षेत्रफल इसका केरला में है, केरला में ये मिट्टी सबसे ज्यादा मिलती है। दक्षिण अमेरिका के शीतोष्ण चारागाहों को क्या कहते हैं? बताइए। कहा जा रहा है कि दक्षिण अमेरिका के शीतोष्ण चारागाहों को क्या कहते हैं? क्वेश्चन नंबर 64, इसको बोलते हैं पंपास, ठीक है, पंपास कहते हैं, पंपास, पंपास घास स्थल, इसका विस्तार अर्जेंटीना में है, ठीक है, अर्जेंटीना, ठीक है, अर्जेंटीना में इसका विकास है। और ब्यूनस आयर्स, ठीक है, ब्यूनस आयर्स, ठीक है, ब्यूनस आयर्स में भी इसका विस्तार है, ठीक है, इन सब में, उरुग्वे में, ब्राजील में, ठीक है। लैंप की बत्ती में तेल किसके कारण ऊपर उठता है? लैंप की बत्ती में तेल ऊपर चढ़ता है, किसके कारण चढ़ता है? 65, देखिए इसका सही आंसर होगा कोशिकीय नहीं केशिकीय, ठीक है, केशिकीय घटना इसको बोलते हैं, ठीक है, कैपिलरी कैपिलरी, ठीक है, कैपिलरी केशिकत्व के कारण, ठीक है, केशिकत्व के कारण ऊपर जो है बत्ती जो होता है, ऐसे बत्ती होता है, ये तेल में डूबा हुआ होता है और यहाँ पे आप जलाते हैं इसको, ठीक है, तो ये तेल को सोखता है, ऐसे ऊपर चढ़ता है केशिकत्व के कारण। साथ ही जो पेड़ पौधे होते हैं, जो पेड़ पौधे होते हैं, इन पेड़ पौधों में खनिज लवण जो है, ठीक है, इन पेड़ पौधों में खनिज लवण केशिकत्व के माध्यम से ही, केशिकत्व के कारण ही, घटना के कारण ही सभी भागों में पहुंचते हैं, ठीक है। तिब्बत में बौद्ध धर्म का प्रचार करने वाले बौद्ध भिक्षु कौन थे, बताइए। तिब्बत में बौद्ध धर्म का प्रचार करने वाले बौद्ध भिक्षु कौन थे? नागार्जुन, आनंद, असंग या पद्म संभव। क्वेश्चन नंबर छियासठ, इसका सही आंसर होगा पद्म संभव, ठीक है, ऑप्शन डी पद्म संभव। किसी राज्य में विधान परिषद की स्थापना और समाप्ति का प्रावधान भारतीय संविधान के, बताइए। देखिए ये क्वेश्चन जो है ना, ये ज्यादा इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है इसलिए क्योंकि अभी जो है वो विधान परिषद के लिए विधानसभा में प्रस्ताव पारित किया है वेस्ट बंगाल ने, है ना, वेस्ट बंगाल ने करंट में, तो ये अभी न्यूज में रहा है, तो हो सकता है यहाँ से क्वेश्चन आपसे पूछ ले। देखिए इसका सही आंसर है अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर में, ठीक है, उनहत्तर में सृजन और समाप्ति का प्रावधान है। कौन सा जलडमरूमध्य ऑस्ट्रेलिया और तस्मानिया, ठीक है, ऑस्ट्रेलिया और तस्मानिया को अलग करता है? कौन सा जलडमरूमध्य ऑस्ट्रेलिया और तस्मानिया को अलग करता है? बास, मलक्का, पाक या बेरिंग, बताइए। क्वेश्चन नंबर 68, देखिए बास स्ट्रेट, इसका नाम है बास स्ट्रेट, ठीक है, बास स्ट्रेट दक्षिण विक्टोरिया राज्य को विशेष तौर से तस्मानिया से अलग करने वाला समुद्री स्ट्रेट है ये, ठीक है। इसकी अधिकतम चौड़ाई 240 किलोमीटर है। चौड़ाई की बात करें तो 240 किलोमीटर अधिकतम, मतलब कि बराबर नहीं है, मैक्सिमम जो है वो 240 है और गहराई 50 से सात सत्तर मीटर, ठीक है, गहराई 50 से 70 मीटर, ठीक है। सर्वोच्च रेखा कैसे स्थानों को मिलाते हुए, सर्वोच्च नहीं समोच्च रेखा, ठीक है, समोच्च रेखा कैसे स्थानों को मिलाते हुए खींची जाती है? समोच्च रेखा।
हम्म बताइए क्वेश्चन नंबर 69, इसका सही आंसर होगा मध्य समुद्र तल से कम ऊंचाई वाले, ठीक है, कम ऊंचाई वाले, ऑप्शन ए। वह हार्मोन कौन सा है जो यूट्रस को संकुचित करके बच्चे को जन्म देने में मदद करता है? Question number 70, question number 70, question number 70, इसका सही आंसर होगा option C, option C oxytocin, ठीक है। ऑक्सीटोसिन एक हार्मोन होता है जो प्रसव और स्तनपान के समय जो है वो मतलब कि प्रजनन के समय ये दिया जाता है, ठीक है। और इस ये जो हार्मोन है, ये जो इंजेक्शन है, इस पे तो अभी बैन भी लगाया गया है, ठीक है, बैन भी लगाया गया है। लोकनायक जयप्रकाश नारायण का जन्म कब हुआ था बताइए? लोकनायक जयप्रकाश नारायण का, लोकनायक जयप्रकाश नारायण का जन्म कब हुआ? 71। देखिए इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी 1902 ईस्वी में। कभी कभी पूछ लिया जाता है कि लोकनायक नाम से प्रसिद्ध कौन है, तो जयप्रकाश नारायण। इनको सबसे ज्यादा जो प्रसिद्धि मिली थी वो 1942 ईस्वी में इनको मिली थी, भारत छोड़ो आंदोलन के समय में, है ना। और इन्होंने ही क्या गठित किया था? आजाद दस्ते का गठन किया था, ठीक है। आजाद दस्ते का गठन नेपाल की तराई में इन्होंने किया था, ठीक है। और 1975 ईस्वी में, ठीक है, कहा ऐसा जाता है कि आज़ादी के बाद सबसे बड़ा आंदोलन इन्होंने ही भारत में शुरू किया था। और बिहार में 1975 में जब आपात स्थिति लागू हुई थी तब इन्होंने संपूर्ण क्रांति का नारा दिया था या आह्वान किया था। संपूर्ण क्रांति, संपूर्ण क्रांति का नारा या आह्वान। निम्नांकित में से कौन सा सम्मिलित सुमेलित नहीं है? इनमें से कौन सही सुमेलित नहीं है? अच्छे से देख लीजिए। 72 कौन सही सुमेलित नहीं है? देखिए, क्या केसर बीज से प्राप्त होता है? क्या केसर बीज से प्राप्त होता है? केसर जो है एक मसाला है। कभी-कभी पूछा यह जाता है कि केसर सर्वाधिक इसका उत्पादन कहाँ पर होता है, तो सबसे ज्यादा जम्मू कश्मीर में, ठीक है, ये इसका उत्पादन सर्वाधिक जम्मू कश्मीर में होता है। और यह पुष्प की वर्तिका, वर्तिकाग्र से प्राप्त किया जाता है, ठीक है, वर्तिकाग्र, ठीक है, वर्तिकाग्र से ये प्राप्त किया जाता है। स्टिग्मा इसको बोलते हैं, स्टिग्मा।
इससे ये प्राप्त किया जाता है, ठीक है। अच्छा, इस पौधे का जो वानस्पतिक नाम है वो है क्रोकस सैटावाइस, ठीक है, क्रोकस सैटावाइस, ये है इसका वानस्पतिक नेम केसर का, ठीक है। अवध के एक्का आंदोलन का उद्देश्य क्या था? अवध के एक्का आंदोलन का उद्देश्य क्या था बताइए। अच्छा, ये हुआ कब था? 1921-22 में, है ना। ये आंदोलन 1921-22 में हुआ था। ये आंदोलन 1921-22 में हुआ था। लगान का नगद होगा, नगर नहीं, नगद कर लीजिएगा, टाइपिंग मिस्टेक है, ठीक है, इसको करेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है। लगान का नगद से परिवर्तन, नगद में, नगद में परिवर्तन, ठीक है, लगान का नगद में परिवर्तन। एक आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? मदारी पासी ने किया था, ठीक है। किसने? मदारी पासी। मदारी पासी ने इसका नेतृत्व किया था। और इसका जो मुख्य केंद्र था वो था हरदोई, बहराइच, सीतापुर, ये इसका मुख्य केंद्र था, एक आंदोलन का मुख्य केंद्र था। अब इस आंदोलन में सरकार को लगान देना बंद नहीं किया गया, बल्कि आंदोलनकारियों की प्रमुख मांग थी कि बढ़ती महंगाई के कारण लगान का नगद में रूपांतरण किया जाए, ठीक है। देश में प्रथम कृषि विश्वविद्यालय की स्थापना किस वर्ष हुई थी? देश में प्रथम कृषि विश्वविद्यालय की स्थापना किस वर्ष हुई थी? 74। देखिए इसका सही आंसर होगा 1960 ईस्वी में की गई थी, ठीक है, 1960 ईस्वी में किया गया था। सतत विकास का आधार है, सतत विकास का आधार है, बताइए, सतत विकास का आधार है 75। देखिए इसका सही आंसर होगा पर्यावरणीय दृष्टिकोण, ठीक है, सतत विकास। इसका ये प्रारंभ हुआ था उन्नीस सौ बासठ में, 1962, उन्नीस सौ बासठ ईस्वी में। रचेल कार्सन की पुस्तक साइलेंट स्प्रिंग और उन्नीस सौ अड़सठ में जीव विज्ञानी पॉल इलरिच, है ना, इनकी एक पुस्तक थी जिसका नाम था द पॉपुलेशन बम, इससे हुआ है। भारत महोत्सव की शुरुआत किस वर्ष हुई? भारत महोत्सव की शुरुआत किस वर्ष हुई बताइए। क्वेश्चन नंबर 76, देखिए इसका सही आंसर होगा उन्नीस सौ बेरासी ईस्वी में, ठीक है, उन्नीस सौ बेरासी में। साहित्य अकादमी की शुरुआत उन्नीस सौ चौवन में, साहित्य अकादमी की शुरुआत उन्नीस सौ चौवन में हुई थी, जबकि संगीत नाटक अकादमी उन्नीस सौ तिरपन में, संगीत नाटक अकादमी, ठीक है, उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में। विवाह, विवाह विच्छेद और गोद लेना संविधान की सातवीं अनुसूची में निम्नलिखित के अंतर्गत सम्मिलित किए गए हैं, बताइए। 77, ठीक है, इसका सही आंसर होगा सूची तीन, समवर्ती सूची में, ठीक है, समवर्ती सूची में। चलिए, हाँ फास्ट ही कर रहे हैं। भारत का निम्नलिखित में से कौन सा विश्व धरोहर स्थल मध्य प्रदेश में नहीं है? मध्य प्रदेश में नहीं है। क्वेश्चन नंबर 78, सूर्य मंदिर कोणार्क, ठीक है, सूर्य मंदिर कोणार्क ये कहाँ है बाबू? मध्य प्रदेश में ये नहीं है, ये उड़ीसा में है, है ना, उड़ीसा के पुरी में है ये, ठीक है, उड़ीसा के पुरी में है। आगे चलते हैं, विश्व में सबसे बड़ी मूंगा किस तट के निकट पाई जाती है? विश्व में सबसे बड़ी मूंगा, देखिए इसका सही आंसर होगा ऑस्ट्रेलिया के निकट, <clears throat> ठीक है। जैसा कि आपको पता है ग्रेट बैरियर रीफ, है ना, ग्रेट बैरियर रीफ, ठीक है, ग्रेट बैरियर रीफ ऑस्ट्रेलिया में है, क्वींसलैंड के उत्तर पूर्वी तट से समानांतर है और सबसे बड़ा मूंगा का दीवार यही है, ठीक है, यही है। लगभग 1200 मील इसकी लंबाई है, 1200 मील इसकी लंबाई है, ठीक है, इसकी लंबाई लगभग 1200 मील है और चौड़ाई 10 मील से 90 मील तक, ठीक है, 10 से 90 मील तक इसकी चौड़ाई है, इसकी चौड़ाई है। प्रकाशानुवर्ती संचालन किसके द्वारा नियंत्रित किया जाता है? क्वेश्चन नंबर 80, क्वेश्चन नंबर 80, देखिए इसका सही आंसर होगा ऑक्सिन, ठीक है। शक्तियों का विभाजन और स्वतंत्र न्यायपालिका किसकी दो महत्वपूर्ण विशेषताएं हैं? क्वेश्चन नंबर 81, देखिए इसका सही आंसर होगा सरकार का लोकतांत्रिक रूप। राज्य शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया? बताइए, राज्य शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया? हॉब्स, प्लेटो, अरस्तु या मैकियावेली? देखिए इसका सही आंसर होगा मैकियावेली ने, ठीक है, मैकियावेली। इनकी एक रचना है द प्रिंस, ठीक है, द प्रिंस। भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत सशस्त्र बलों के सदस्यों के मौलिक अधिकारों को विशेष रूप से प्रतिबंधित किया जा सकता है? 83 अनुच्छेद 33, ठीक है, अनुच्छेद 33। एथिल अल्कोहल में निम्न में से इसको मिलाकर पीने के अयोग्य बनाया जाता है, बताइए। कहा जा रहा है कि एथिल अल्कोहल में इनमें से क्या ऐसा मिला देंगे जो पीने के लायक नहीं रहेगा, फिर अगर मिला देंगे तो बताइए। देखिए इसका सही आंसर होगा मेथेनॉल और पिरिडीन, ठीक है, ऑप्शन बी। मेथेनॉल और पिरिडीन अगर मिला देंगे तो ये बन जाएगा पॉइजन, जहर, ठीक है, ये जहर बन जाएगा और पीजिए तो चल जाइए फिर ऊपर, है ना। इसको पीने से व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है। निम्न में से सहायक संधि स्वीकार नहीं की थी, इनमें से कौन है जिसने सहायक संधि स्वीकार नहीं किया था, बताइए। क्वेश्चन नंबर 85, इसका सही आंसर है इंदौर के होलकर ने, ठीक है, इंदौर के होलकर ने सहायक संधि स्वीकार नहीं की थी। आपको पता होना चाहिए कि सहायक संधि का जनक लॉर्ड वेलेजली है, ठीक है, लॉर्ड वेलेजली, ठीक है, लॉर्ड वेलेजली सहायक संधि का जनक है। सत्रह सौ अंठानवे से अठारह सौ पाँच, सत्रह सौ अंठानवे से अठारह सौ पाँच ईस्वी तक इसका समय रहा है, कार्यकाल रहा है, ठीक है। सर्वप्रथम हैदराबाद को इसमें मिलाया गया था, हैदराबाद को सत्रह सौ अंठानवे में मिलाया गया था, सत्रह सौ अंठानवे में हैदराबाद को मिलाया गया था, ठीक है। केंद्रीय ईंधन अनुसंधान संस्थान का मुख्यालय कहाँ है, बताइए। केंद्रीय ईंधन अनुसंधान संस्थान का मुख्यालय कहाँ है? क्वेश्चन नंबर 86, देखिए इसका सही आंसर होगा जलगोडा, ठीक है, जलगोडा, ठीक है। धनबाद में लाख अनुसंधान संस्थान, ठीक है, लाख जो चूड़ी बनाने में प्रयोग आता है, ठीक है। केंद्रीय खनन अनुसंधान धनबाद में है, केंद्रीय खनन अनुसंधान संस्थान, ठीक है, ये धनबाद में है, ठीक है। और भारतीय पेट्रोलियम संस्थान देहरादून में, भारतीय पेट्रोलियम संस्थान देहरादून में। मिनोर्क किस जानवर का नस्ल है? मिनोर्क किस जानवर का नस्ल है?
बताइए। मिनोर्क किस जानवर का नस्ल है? क्वेश्चन नंबर 87, देखिए इसका सही आंसर होगा मुर्गी का, ठीक है। एक व्यक्ति ग्राम पंचायत की सदस्यता के लिए चुनाव लड़ना चाहता है, उसकी उम्र कितनी होनी चाहिए? बताइए। क्वेश्चन नंबर 88, अभी मुखिया जी का चुनाव भी हो रहा है बिहार में, है ना। आप भी अगर मुखिया जी बनना चाहते हैं तो क्या उम्र होना चाहिए? देखिए इसका सही आंसर होगा 21 वर्ष या इससे ऊपर होना चाहिए। और नगर निकाय के लिए भी, ठीक है, नगर निकाय, नगर निकाय के लिए भी 21 वर्ष या उससे ऊपर होना चाहिए। और मतदान की उम्र 18 वर्ष न्यूनतम होना चाहिए, ठीक है। मतदान, मतदान की उम्र न्यूनतम 18 वर्ष होनी चाहिए, ठीक है। लोकसभा के लिए 25 वर्ष, लोकसभा और विधानसभा, लोकसभा और विधानसभा के लिए 25 वर्ष होना चाहिए, ठीक है। राज्यसभा के लिए 30 वर्ष, राज्यसभा के लिए 30 वर्ष। पारिस्थितिकी तंत्र में निम्नलिखित में से कौन सा जैव भार का खाद्य पिरामिड उल्टा हो जाता है? बताइए क्या होगा आंसर। क्वेश्चन नंबर 89, देखिए इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी, ठीक है, ऑप्शन डी। भारत का कौन सा स्थान ज्वारीय तरंगों द्वारा ऊर्जा उत्पादन के लिए आदर्श स्थिति प्रदान करता है? क्वेश्चन नंबर 90, देखिए इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी, कच्छ की खाड़ी, ठीक है, कच्छ की खाड़ी। बरखान स्थलाकृति का संबंध है 91, देखिए बरखान जो है वो मरुस्थल में होते हैं। देखिए बरखान जो होता है वो बालू का टीला होता है, ठीक है, रेगिस्तान में बालू का टीला होता है और ये जो टीला होता है बालू का, ये अर्ध चंद्राकार होता है, ठीक है, अर्ध चंद्राकार होता है। ये क्या होता है कि वायु के द्वारा, ठीक है, हवा के द्वारा उड़ा करके जमा किए गए जो बालू का टीला होता है, मतलब कि इसके निर्माण में मुख्य भूमिका वायु की होती है। हवा जो है वो बालू के कणों को उड़ा करके और ले जाती है और एक जगह निक्षेपित कर देती है, ठीक है, जिसको बरखान कहा जाता है, ठीक है। विनोबा भावे ने भूदान आंदोलन की शुरुआत किस राज्य से की थी?
इसका सही आंसर होगा आंध्र प्रदेश से, ठीक है, आंध्र प्रदेश से। ब्रिटिश काल में किस एक्ट में विद्वान भारतीयों को बढ़ावा देने तथा देश में आधुनिक विज्ञानों के ज्ञान को प्रोत्साहित करने के सिद्धांत को शामिल किया गया है? अच्छा, स्लो ही कर रहे हैं। 93, देखिए इसका सही आंसर होगा 1813 का चार्टर एक्ट, ठीक है, 1813 का चार्टर एक्ट। रबर की खेती के लिए आवश्यक तापमान क्या है? रबर की खेती के लिए आवश्यक तापमान कितना होना चाहिए, न्यूनतम कितना तापमान होना चाहिए रबर की खेती के लिए? क्वेश्चन नंबर 94, 25 डिग्री, 30 डिग्री, 35 डिग्री या 40 डिग्री, जल्दी से बताइए। 94 का <clears throat> देखिए इसका सही जो आंसर होगा वो होगा लगभग 30 डिग्री सेंटीग्रेड। बजट एक लेख पत्र है। 95, बजट एक लेख पत्र है। देखिए इसका सही आंसर होगा सरकार की राजकोषीय नीति का, ठीक है, सरकार की राजकोषीय नीति का। पके हुए टमाटर का लाल रंग किसकी उपस्थिति के कारण होता है? अभी जस्ट मैंने Explain में आप लोगों को बताया है, <clears throat> है ना। लाइक करते जाइए, लाइक शेयर करते जाइएगा आप लोग, ठीक है, लाइक शेयर में कोई कमी नहीं कीजिएगा, लाइक शेयर करते जाइएगा। कहा जा रहा है कि पके हुए टमाटर का लाल रंग किसकी उपस्थिति के कारण होता है? तो देखिए इसका सही जो आंसर होगा वह होगा कैरोटीनाइड, ठीक है, ऑप्शन। टमाटर का लाल रंग ऐसे लाइकोपीन के कारण, ठीक है, लाइकोपीन के कारण होता है, ठीक है। निम्नलिखित में से किसने भारत में स्वर्ण सिक्कों का प्रचलन नियमित उपयोग के लिए किया था? बताइए। क्वेश्चन नंबर 97, बीम कैडफिसेस ने, ठीक है, बीम कैडफिसेस किस वंश का शासक था? ये कुषाण वंश, ठीक है, कुषाण वंश, कुषाण वंश का यह शासक था। सर्वप्रथम सोने का सिक्का इसी ने जारी किया था, चलवाया था, ठीक है। अगर पूछा जाए कि सर्वाधिक किसने चलवाया, ठीक है, अगर पूछा जाए कि सर्वाधिक सोने के सिक्के किसके समय में चलाए गए, तो गुप्तों के समय में, गुप्त शासनकाल में। संसद का पहला लोकपाल विधेयक कब रखा गया था? संसद का पहला लोकपाल विधेयक कब रखा गया था? 98। देखिए इसका आंसर होगा उन्नीस सौ अड़सठ में, ठीक है, चौथी लोकसभा में, चौथी लोकसभा में, ठीक है। भारत में सामुदायिक विकास कार्यक्रम कब आरंभ हुआ? भारत में सामुदायिक विकास कार्यक्रम कब आरंभ हुआ? क्वेश्चन नंबर 99। देखिए इसका सही आंसर होगा 2 अक्टूबर उन्नीस सौ बावन को, ठीक है, 2 अक्टूबर उन्नीस सौ बावन को। निम्नलिखित में से किसमें उच्चतम ऊर्जा होती है? इनमें से किसमें उच्चतम ऊर्जा होती है? बताइए किसमें उच्चतम ऊर्जा होती है? नीला प्रकाश, हरा प्रकाश, लाल या पीला प्रकाश? देखिए इसका सही आंसर होगा नीले प्रकाश में उच्चतम ऊर्जा होती है। आपने गैस में स्टोव या जो आपका चूल्हा होता है उसमें देखिएगा कि नीला जो प्रकाश निकलता है, ठीक है, इसी में सबसे ज़्यादा टेम्परेचर होता है, ठीक है। और लाल प्रकाश निकलने लगता है तो आप लोग समझ जाते हैं कि गैस खत्म है ना। लाल प्रकाश निकलने लगता है तो गैस खत्म, टेम्परेचर कम होने लगता है, ठीक है। वित्त आयोग का एक चेयरमैन होता है और वित्त आयोग का एक चेयरमैन, यहां पे लिखा हुआ है कि वित्त आयोग में एक चेयरमैन होता है और कितने सदस्य होते हैं यह पूछा जा रहा है। चार और सदस्य होते हैं, ठीक है, चार अन्य सदस्य होते हैं, ठीक है। भारत में सबसे ऊंचाई पर स्थित रेलवे स्टेशन किस राज्य में स्थित है? क्वेश्चन नंबर 102, इसका सही आंसर होगा पश्चिम बंगाल में। एक शीशे के प्लेट पर पानी की बूंदें गिराने से वह फैल जाता है, जबकि पारे की एक बूंद गोलाकार बनी रहती है, क्यों? पारा जैसा कि आपको पता है कि लिक्विड होता है, लिक्विड धातु है ये, ठीक है, अपवाद है ये। तो कहा जा रहा है कि उसी पारे को अगर ऐसे रखते हैं तो गोलाकार रहता है, जबकि शीशा जो है, शीशे पर पानी अगर रखते हैं तो फैल जाता है। क्यों ऐसा होता है? देखिए इसका सेंसर होगा पारे का ससंजन उसका उसके शीशे के साथ आसंजन से अधिक होता है, ठीक है, ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। पश्चिमी चंपारण जिला के शिवालिक पहाड़ी किस प्रकार की चट्टानों की प्रधानता है? शिवालिक पहाड़ी में, ठीक है, किस प्रकार की चट्टानों की प्रधानता है बताइए। देखिए इसका सही आंसर होगा परतदार, ठीक है, परतदार चट्टान। शिवालिक श्रेणी टर्शियरी युग की परतदार चट्टान है, ठीक है, टर्शियरी युग की परतदार चट्टान है जिसमें बालुआ पत्थर की प्रधानता होती है, ठीक है, बालुआ बालुआ पत्थर की प्रधानता होती है। किस सिख गुरु ने तरन तारन तालाब की स्थापना की थी? 105 गुरु अर्जुन देव ने। वह हिंद का युद्ध किनके बीच लड़ा गया? वह हिंद का युद्ध, वह हिंद का युद्ध 1808-9 में यह युद्ध हुआ था। 1808-9 में यह युद्ध हुआ था। अब कहा जा रहा है कि किसके किसके बीच हुआ था, तो ये आनंदपाल आनंदपाल और महमूद गजनवी के बीच में यह युद्ध हुआ था, ठीक है, जिसमें आनंदपाल की पराजय हो गई थी। किस महासागर में ग्रेट बैरियर झील पाया जाता है बताइए। क्वेश्चन नंबर 107। तो देखिए इसका सही आंसर होगा प्रशांत महासागर में, ठीक है। प्रशांत महासागर विश्व का सबसे बड़ा महासागर है और प्रशांत महासागर की सबसे गहरी जो गर्त है, ठीक है, वो है मेरियाना गर्त, ठीक है, मेरियाना गर्त इसी में है, प्रशांत महासागर में ही अवस्थित है। भारतीय संसद किस रीति से प्रशासन पर नियंत्रण करती है? क्वेश्चन नंबर 108, क्वेश्चन नंबर 108 देखिए इसका सही आंसर होगा संसदीय समितियों के माध्यम से, ठीक है। यह सत्य होगा कि भारत को परिभाषित किया जाए कैसे? क्वेश्चन नंबर 109, एक श्रम आधिक्य वाली अर्थव्यवस्था के रूप में। जल में कार्बन डाइऑक्साइड CO2 प्रवाहित करने पर बना सोडा वाटर, बताइए। अगर जल में हम कार्बन डाइऑक्साइड को प्रवाहित करेंगे तो क्या होगा? क्वेश्चन नंबर 110, अम्लीय प्रकृति का, ठीक है, अम्लीय प्रकृति का, ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा, ठीक है, अम्लीय प्रकृति का होता है। डीएनए में उपलब्ध कौन सा यौगिक एमिनो अम्ल नहीं बनाता? बताइए। डीएनए में उपलब्ध कौन सा यौगिक एमिनो अम्ल नहीं बनाता है? क्वेश्चन नंबर 111, देखिए इसका सही आंसर होगा टायरोसिन, ठीक है, टायरोसिन।
निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? इनमें से कौन एक सही सुमेलित नहीं है? क्वेश्चन नंबर 112। एमीटर विद्युत शक्ति मापक यंत्र है। क्या अमीटर से विद्युत शक्ति मापी जाती है? इससे विद्युत धारा मापी जाती है, ठीक है। इससे क्या मापा जाता है? विद्युत धारा मापा जाता है, न कि विद्युत शक्ति को मापा जाता है, ठीक है। सर्वाधिक तटीय अपरदन होता है, सर्वाधिक तटीय अपरदन होता है इससे। तटीय अपरदन कहने का मतलब कि ये तट है और ये जल है, ठीक है, ये जल है, ठीक है, और इस जल में, ठीक है, इस जल में ये जल जो है वो आकर के और तट से ऐसे टकराता है, तो ये तट में कटाव होते हैं, ये जो मिट्टी ये सब है कटाव होता है, इसी को बोलेंगे। तो किससे होता है? लहरों से होता है, ठीक है, लहरों से होता है, समुद्री लहरों से। इसमें देखिए ज्वार भाटा भी हो सकता है, ठीक है, ज्वार भाटा भी, क्योंकि ज्वार भाटा के कारण ही ये लहरें इसमें उत्पन्न होती है, लेकिन लहरों का कारण सिर्फ ज्वार भाटा ही नहीं है, वायु भी इसमें कारक है, ठीक है, इसमें वायु भी कारक है, ठीक है। तो मुख्य यहाँ पे लहर भी हो, लहर होगा। निम्न में से किस प्रदेश में अभ्रक संसाधन सर्वाधिक है? क्वेश्चन नंबर 114। देखिए सबसे ज्यादा अभ्रक जो है वो आंध्र प्रदेश में पाया जाता है, ठीक है। कितना? भारत में 41% सिर्फ आंध्र प्रदेश में है, और इसके बाद 28% राजस्थान में है, 28% राजस्थान में है, ठीक है। किसी अतिचालक द्वारा अधिकतम तापमान है, किसी अतिचालक के द्वारा अधिकतम तापमान है। क्वेश्चन नंबर 115। देखिए इसका सही आंसर होगा 133 केल्विन, 133 केल्विन। निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? इनमें से कौन सही सुमेलित नहीं है? बताइए कौन सही सुमेलित नहीं है? 116। देखिए इसका सही आंसर होगा, अभी जस्ट हम लोग इसको कर रहे थे, धौलावीरा बी के थापर। देखिए धौलावीरा का उत्खनन इनके द्वारा नहीं बल्कि आर एस विस्ट के द्वारा किया गया था, ठीक है, आर एस विस्ट के द्वारा, आर एस विस्ट के द्वारा किया गया था, ठीक है। कुल्लू घाटी जिन पर्वत श्रेणी के बीच अवस्थित है वह हैं, कुल्लू घाटी जिन पर्वत श्रेणी के बीच अवस्थित है वह हैं। क्वेश्चन नंबर 117, क्वेश्चन नंबर 117।
बताइए। देखिए इसका सही जो आंसर होगा वो होगा धौलावीरा और पीर पीर पंजाल। ठीक, धौलाधर, धौलावीरा नहीं धौलाधर होगा, टाइपिंग मिस्टेक है, धौलाधर और पीर पंजाल। ठीक है, नेलांग घाटी भारत के उत्तराखंड में है। ठीक है, राष्ट्रपति के निर्वाचन में राज्य का मुख्यमंत्री मतदान करने के लिए पात्र नहीं होता है यदि धौलाधर है, टाइपिंग मिस्टेक है, उसको कर लीजिएगा करेक्ट। ठीक है, वह राज्य विधानमंडल में उच्च सदन का सदस्य हो। ठीक है, अनुच्छेद चौवन के तहत, अनुच्छेद 54। भारत में सीमांत जोत का आकार है, क्वेश्चन नंबर 119, एक हेक्टेयर से कम। ठीक है, एक हेक्टेयर से कम। संक्षारण के उदाहरण है, संक्षारण के उदाहरण हैं। इससे BPSC में काम आएगा नहीं, ये BPSC के लिए नहीं है, ये बेकार का टाइम वेस्ट हो रहा है यहाँ। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 120 <clears throat> देखिए, सिल्वर पर काले रंग की परत बनना संक्षारण, तांबे पर हरे रंग की परत बनना ये भी, लोहे पर भूरे रंग की परत बनना, ये सभी इसका सही आंसर होगा। ठीक है, पुस्तक दोपहरी के लेखक कौन है? एक पुस्तक है दोपहरी, हम्म बिल्कुल। 121 देखिए इसका सही आंसर होगा पंकज कपूर। भारत की स्वर्णिम चतुर्भुज परियोजना जोड़ती है, बताइए। क्वेश्चन नंबर 122, दिल्ली, मुंबई, चेन्नई और कोलकाता को। ठीक है, रजत सिक्के जारी करने वाला प्रथम गुप्त शासक था, बताइए। रजत सिक्के जारी करने वाला प्रथम गुप्त शासक कौन था? देखिए ये था चंद्रगुप्त द्वितीय या चंद्रगुप्त विक्रमादित्य भी इसको कहा जाता है। ठीक है, इसको गुप्त समय में रुपयक कहा जाता था। ठीक है, गुप्त समय में इसको क्या कहा जाता था? रुपयक कहा जाता था, रुपयक। निम्न में से भक्ति संतों की साहित्यिक अनुक्रम चुनिए। क्वेश्चन नंबर 124, कबीर, गुरु नानक, चैतन्य और मीराबाई। उन्नीस सौ उनचास में भारत सरकार द्वारा नियुक्त राष्ट्रीय आय समिति का अध्यक्ष निम्नलिखित में से कौन था? क्वेश्चन नंबर 125, देखिए इसका सही आंसर होगा पीसी महालनोबिस, ठीक है, पीसी महालनोबिस। अभी हमने ये भी चर्चा किया कि दूसरा जो पंचवर्षीय योजना था इसी मॉडल पर आधारित भी था, इन्हीं के मॉडल पर। यूरिया किसके द्वारा रक्त से पृथक किया जाता है? यूरिया किसके द्वारा रक्त से पृथक किया जाता है? <clears throat> क्वेश्चन नंबर 126, देखिए इसका सही आंसर होगा गुर्दा, ठीक है। राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत के निम्नलिखित अनुच्छेदों में से कौन सा अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा के संवर्धन से संबंधित है? क्वेश्चन नंबर 127, अनुच्छेद इक्यावन, ठीक है, अनुच्छेद इक्यावन। अनुच्छेद 40 ग्राम पंचायत का गठन, ठीक है, यह भी याद रखना है, अनुच्छेद 40 ग्राम पंचायत के गठन से संबंधित है। इकतालीस कुछ दशा में काम शिक्षा और लोक सहायता पाने का अधिकार। धन विधेयक कहाँ पुनः स्थापित किया जाता है? धन विधेयक कहाँ पुनः स्थापित किया जाता है बताइए। क्वेश्चन नंबर 128 का सही आंसर होगा लोकसभा में, ठीक है, लोकसभा में। किस अनुच्छेद में ऐसा कहा गया है? अनुच्छेद 109 में, अनुच्छेद 109। निम्नलिखित में से किसने नैनो टेक्नोलॉजी शब्द का प्रयोग पहली बार किया? एक सौ उनतीस, ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। आंख के लेंस का फोकस दूरी किसके कार्य से परिवर्तित होती है? आंख के लेंस का फोकस दूरी किसके कार्य से परिवर्तित होती है? 130, देखिए इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी, ठीक है, ऑप्शन सी। आगे चलते हैं। हाल ही में किसने केंद्रीय बजट की जानकारी आसान और त्वरित पहुंच प्रदान करने के लिए केंद्रीय बजट मोबाइल ऐप लॉन्च किया है? बताइए।
बताइए क्या होगा आंसर? थोड़ा सा लाइक शेयर आप लोग कम करते हैं, लाइक शेयर करेंगे तो और भी लोग आएंगे, है ना, और टेस्ट लगाएंगे। बिल्कुल फ्री में टेस्ट दे रहा हूँ और ज़्यादा समय है नहीं आपके पास, ठीक है। और बहुत कुछ जो है आप लोगों को मिलने वाला है। चलिए बहुत बढ़िया। निर्मला सीतारमन जो कर रहे हैं बिल्कुल सही कर रहे हैं, ठीक है। हाँ एक चीज़ और, पाँच बजे शाम को साइंस का क्लास, ठीक है, याद रखिएगा कि पाँच बजे शाम को हमारा साइंस का क्लास आ रहा है, बेस्ट टू टू थाउजेंड MCQs का, ठीक है। ये पाँच बजे आ रहा है, टाइमिंग याद रखिएगा। <clears throat> हाल ही में किसने वर्ष 2020 को रिकॉर्ड सबसे खराब वर्ष घोषित किया है? 132। इसका सही आंसर होगा संयुक्त राष्ट्र विश्व पर्यटन संगठन। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने इस बजट में भारत में किस स्थान पर यूनिवर्सिटी बनाने की घोषणा की है? बताइए कहां पर कहा है? देखिए इसका सही आंसर होगा लेह में, ठीक है, लेह में बनाया जाएगा, लद्दाख के लेह में। इनमें से किस लेफ्टिनेंट जनरल ने हाल ही में सेना उप प्रमुख का कार्यभार संभाला है? सेना उप प्रमुख का, देखिए इसका सही आंसर होगा लेफ्टिनेंट जनरल चंडी प्रसाद मोहंती। निम्न में से किस मंत्रालय ने हाल ही में समुद्री कछुआ प्रजाति के संरक्षण के लिए एक राष्ट्रीय कार्य योजना शुरू की है? 135। तो ये होगा पर्यावरण मंत्रालय। <clears throat> हाल ही में जारी भ्रष्टाचार धारणा सूचकांक में 180 देशों के बीच भारत कौन से स्थान पर रहा? भारत किस स्थान पर रहा है? 136। देखिए भारत इसमें छियासीवें स्थान पर रहा है, ठीक है, भारत छियासीवें स्थान पर रहा है, ठीक है। न्यूजीलैंड प्रथम पर रहा है, ठीक है, प्रथम पर न्यूजीलैंड प्रथम पर रहा है, ठीक है। हाल ही में जारी बजट के अनुसार पूरक पोषण कार्यक्रम और किस अभियान के विलय करते हुए मिशन पोषण 2.0 की शुरुआत की गई है? 137। देखिए ये तो क्वेश्चन में ही आंसर है। भारत का कौन सा केंद्र शासित प्रदेश हाल ही में कोरोना से मुक्त होने वाला देश का पहला केंद्र शासित प्रदेश बन गया है? क्वेश्चन नंबर 138।
देखिए इसका सही आंसर होगा अंडमान और निकोबार द्वीप समूह। ठीक है, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह। हाल ही में किस शहर में तेरहवें एरो इंडिया 2021 शो का आयोजन किया गया है? देखिए इसका सही आंसर होगा बेंगलुरु। भारत के किस शहर के लेखक पौलोमी पाविनी शुक्ला को फोर्ब्स द्वारा जारी भारत की 300 अंडर 30 2021 लिस्ट में स्थान मिला है? इसका सही आंसर होगा लखनऊ। जम्मू कश्मीर की आयशा अजीज कितने वर्ष की उम्र में देश की सबसे कम उम्र की महिला पायलट बन गई हैं? बताइए। क्वेश्चन नंबर 141, देखिए इसका सही आंसर होगा 25 वर्ष। ठीक है, 25 वर्ष की हैं ये। हाल ही में किस राज्य सरकार ने हर घर पानी हर घर सफाई मिशन लॉन्च किया है? 142, ये पंजाब सरकार ने। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हाल ही में किस राज्य में स्थित चौरी चौरा शताब्दी समारोह का ऑनलाइन उद्घाटन किया है? बताइए। क्वेश्चन नंबर 143, इसका सही आंसर होगा उत्तर प्रदेश। ठीक है, उत्तर प्रदेश में। इनमें से किस मंत्रालय ने हाल ही में गोवर्धन योजना पर, ठीक है, एक एकीकृत पोर्टल की शुरुआत की है? 144, ऑप्शन बी जल शक्ति मंत्रालय। ठीक है, जल शक्ति मंत्रालय। कोल इंडिया ने कार्बन उत्सर्जन में कमी लाने और परिचालन सुधार के उद्देश्य से किसके साथ समझौता किया है? क्वेश्चन नंबर 145, सही आंसर होगा option A energy efficiency services. Bharat और किस देश के बीच अक्षय ऊर्जा के क्षेत्र में संयुक्त कार्य समूह की पहली वर्चुअल बैठक हुई है? 146, इसका सही आंसर होगा बहरीन। ब्लूमबर्ग के द्वारा जारी इनोवेशन इंडेक्स 2021 में भारत कौन से स्थान पर रहा है? 147, तो भारत इसमें 50वें स्थान पर रहा है। ठीक है, 50वें स्थान पर रहा है। हाल ही में वैज्ञानिकों ने कितने इंच का विश्व का सबसे छोटा गिरगिट खोजा है? एक इंच का गिरगिट। निम्न में से किस राज्य सरकार ने नासमेट गांव में भारतीय कौशल संस्थान की स्थापना करने की घोषणा की है? गुजरात। हाल ही में किसने इलाहाबाद और कलकत्ता उच्च न्यायालय के लिए न्यायाधीशों की नियुक्ति के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है? तो देखिए इसका सही आंसर होगा मुंबई।
तो ये था बाबू लोग आज का हमारा डेढ़ सौ प्रश्न। उम्मीद करता हूँ अच्छा लगा होगा। जाते जाते लाइक शेयर करते जाइएगा। और पाँच बजे हमारा क्लास साइंस का शुरू हुआ है, आप लोग उसमें भी ज़रूर आइए। और आप अनअकैडमी पर भी मुझे फॉलो कर सकते हैं। अनअकैडमी का लर्निंग ऐप इंस्टॉल कीजिए, उसमें BPSC कैटेगरी आप सेलेक्ट कीजिएगा, ठीक है। BPSC कैटेगरी आपको सेलेक्ट करना है और इसके बाद Abhimanyu सिंह मेरा नाम आएगा, आप फॉलो कर लीजिएगा। कुछ क्लासेस आपको बिल्कुल फ्री में वहाँ पर मिल रहे हैं, जैसे शाम सात बजे ये क्लास आपको मिल रहा है बिल्कुल फ्री में, ठीक है। ये क्लास बिल्कुल फ्री में आपको मिल रहा है और full length test होता है शाम को सात बजे ये क्लास होता है, ठीक है। इसके लिए क्लास को अनलॉक करने के लिए बस आपको एक कोड इंटर करना होगा, ठीक है, A B H ten L I V E, या फिर सिर्फ ए बी एच टेन भी अगर लिखते हैं तो काम आपका हो जाएगा, ठीक है। A B H ten code enter कीजिएगा तो बिल्कुल फ्री में क्लास अनलॉक हो जाएगा। और पीडीएफ के लिए आप हमारे Telegram Group को जरूर ज्वाइन कीजिए और टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, ठीक है। टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। तो मिलते हैं फिर, thank you. पाँच बजे शाम को फिर आना है। बहुत बहुत धन्यवाद।